यह इंडिया की सबसे बड़ी मस्जिद है क्या फूफुरत सीन है यार वाकई मैं पूरा दिल्ली देखने के लिए मिला यहां से सारा कुछ यहां से आप देख सकते हो इस मिनार से 25,000 लोग एक साथ में नमाज पढ़ सकते हैं एक टाइम में अगर पढ़ना चाहें तो सब्सक्राइब करें यूटूब चैनल वास्ट वर्ल्ड ब्यूटी और कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे ही होंगे और स्वागत है एक बार फिर से मेरे एक और नए व्लॉग में मेरा जो लास्ट व्लॉग था वो चंडिगन में था अभी मैं आचुक जब अगर किलाल किला है या जामा मस्जिद है यह चांदनी चौक के आसपास में पड़ता है तो यहां पर बहुत सारे होटल जहां पर आपको एजिली मिल जाएंगे महंगे से महंगे और सस्ते से सस्ते तो यहां पर मैं एक होटल पर रुका हुआ हूँ जिसका लोकेशन च लाम मजजीद की वह सब मैं आपको दिखाने वाला हों के सो गाइज यह है मेरा रूम जहां पर मैं रह रहा हूँ इस होटल में मेरी सारी चीज यहां बिख्री हुई यह देख सकते हैं और मैं एकदम टैरिस पर रुका हूं जो कि यहां पर देख सकते हैं जा बहुत ही तो यहां पर लिफ्ट भी लगी है क्योंकि चार-ख्लूर का यह बेलिढिंग है तो इसके लिए जहां पर मैं रखाओं मैं इसका प्राइज थो मैं आपको बता देता हूं कि भी रूपे 150 रूपीज से लेकर के 900 तक यहां पर चार्जेस जिस टाइप का यहां पर रूम लेंगे उस हिसाब से आपको चार्जेस पढ़ेंगे यह जो मेरा रूम है यह 350 का है यहां पर मैं टैरिस पे एकदम ऊपर रह रहा हूं तो काफी सस्ता यार और मुझे यहां पर बस ख घूमने का और अगर आप जैनी चौक में रूम लेना चाहिए लाल के लिए और मस्जिद के पास में तो यहां पर आप कांट्रेंट करके यहां पर आ सकते हैं छलिए मैं अब आगे कब लोग कंटीनु करता हो लेकर चलते हैं आपको जामा मस्जिद में ओके तो घाइस अभ को जूते उताना पड़ेगा उसके साथ में आपको 20 रुपे यहां पर लेते हैं आपके जूते रखने के लिए तो इस बात का ख्यार लगना अगर आप चाहें नहीं देना चाते तो ऐसे भी लेकर जा सकते हैं जूते हाथ में लेकर जाएं और घूंद करके वापस आ जाएं लेकिन अगर आप अंदर ऐसे ही जाना चाते हैं तो यहां पर जूते दे दो 20 रुपे पड़ेंगे तो मैंने अभी यहां पर जमा कर देंग कि मुझे अंदर जाकर कर शूट करना है तो चलो देखते अंदर यह है इसकी में इंट्री जामा मस्जिद की सो अभी मैं यहां से अंदर आ चुका हूं और आने के बाद में यहां पर कुछ इस तरीके का माहौल मंडे का दिन है फिर भी इतनी जादा भीड़े तो संडे की दिन क्या हाल होता होगा मुझे नहीं मालूम यार बहुत ही जादा भीड़ है यहां पर तीन गेट है एक यह गेट है और एक यह ग आएंगे तो महां पर नमाज होती है एक बात मैं यह बता दूँ अगर आपका यहां पर जामा मस्जिद में आने का कभी भी प्लान बने तो इसकी जो लोकेशन है बिल्ली में चांदनी चौक एरिया पड़ता है जहां पर लाल किला और यह जो जामा मस्जिद है दोनों ही ए देखते हैं आगे क्या का देखने को मिल सकता है ओके सो बने रहे हैं मेरे साथ में इस व्लॉग में ओके अब दो गाइस यहां पर बैरिकेशन लगा के रखा है शायद यहां इसके आगे अंदर जाना अलाउड नहीं सुछ लोग महां पर अंदर जो की नमाज शायद पढ़ रहे हैं और यहां पर कुछ सायद मेंटेरेंस का भी अभी काम चला है क्योंकि यहां पर बहुत सारी यह यहां पर नीचे से उपर तक इसका फोलिंग लगी हुई है तो शायद कुछ यहां पर मेंटेरेंस का काम चला है सो गाइस अभी एक बात और भी इंट्रेस्टिंग यहां पर आने के बात में बहुत सी बाते मुझे यहां पर आकर कर पदा चल लें कि यह जो जामा मस्जिद देना यह इंडिया की सबसे बड़ी मस्जिद है इसकी की बात करें तो यहां पर 25,000 लोग एक साथ में नमाज पढ़ सकते हैं एक टाइम में अगर पढ़ना चाहें तो अगर इसकी बनवाने की बात करें तो जो राजा थे शाहां उन्होंने इस मस्जिद को बनवाया था 1250 26 में इसको बनवाने की चुरुवात की थी और 6 साल टोटल लग घए तो बनवाने में मसजिद को ओर टोब अगर चुह करें तो बोलता है कि इस वक्त के दमाने में उस में समलो benefits 50 लाक और रुपे खर्चा आया था टोटल इस मख़िद को बनवाने में जो की बहुत ही तो उस वक्त साजहान ने सदा उल्लाख खान एक वजीर थे उनके टाइम में तो उनको यह जिम्मेदारी दी थी कि आपको यह मजीद पूरी जो भी काम है सारा आपकी जिम्मेदारी में होगा तो यह कुछ बाते हैं जो मैंने आपको बताई तो गाइस यह जो वजू करने की अचे जगह आया है यहां पर जाम ह्सक्राइब में यहां पर एक खास बात मुझे अभी आने के बाद में मालूम पड़ी वह हैं आप यहां के गडिय कोवकल करके रख़ा तो उन्होंने यह भजेसे यह कवर करके रख दिया गया अगय hin यह काफी इंट्रेस्टिंग चीज है जो मुझे यहां आने के बाद में मालूम पड़ी और इसमें कितनी सच्चाई है यह तो उपर वाला ही जान सकता है बाकी यहां के जो गाइड है उनसे मैंने बात पूछी तो उन्हें ने बात मुझे अभी बताई तो गाइज यह जो सब्सक्राब से और ऊंसफान बें यहां सबस्था है और के साइड मैं है आगल के भी दो गूममध है और बाकिसा मिनार है जिए देखें के नीचे का तो छोड़ मैं खोड़ी दर्न यहाँ से पूरा समलो की दिल्ली दिखता है तो देखता हूं जाके वहां से कैसा सिर मिलता है, okay? अभी हम यहाँ से टिकट लेंगे, पचास रुपे का टिकट है तो लेकर के चलते हैं उपर,, so guys मैंने जो टिकट लेना था ना मिनार के उपर जाने का वह यह टिकट जैंगे आप मेरे पिछे जो मिनार है एक हम जाएंगे इसके उपर और वहांस देखने कैसा स्rem दिखता है बहुत ही जादा बीड़ा है सो घाईज यह मिनार के ओपर जाने जाने का रास्ता और जाने के पहले मैं एक चीज आपको दिखा दो यहां से दिखो यार कितना खुबसुरत सीन यहां से दिख रहा है इसके अलावा यहां पर यह जो गुम्मल्स बने हुए ना जामा मस्जिद कि यह दिख रहे हैं कितने खूबसूरत है यहां से दिखने में बहुत ही अच्छा सीन लग रहा है यहां से सो अभी मैं आ गया हूँ जामा मस्जीद की जो मिनार है ना वहां पर टॉप पे आगया हूँ औरे पीछे आप यह देख सकते हैं और यह देख लो भाई यहां तो यहां से दूर दूर तक दिगरा पूरा दिली जितने भी घर बने हुए ना सारा कुछ यहां से आप देख सकते हो इस मिनार से तो गाइस अब इसी खुश्तरत से सीन के साथ मैं मैं इस लोग को एंड कर रहा हूं और वीडियो अगर अच्छा लगा यार तो इस चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लेना और लाइक कर देना और कमेंश करके मुझे जरूर बताना कि आपको मेरा व्लॉक कैसा लगा और सबस्क्राइब जरूर कर लेना क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मेनत करनी पड़ती ब्लॉक को बनाने के लिए य नहां पर काफी अच्छा मेरा एक्स्वीरेंस रहा बाकी इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर मुझे फॉलो कर लेना लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएका और बस यही कहना था मुझे और मैं मिलता हूं आप नहीं लोकेशन पर किसी और नहीं व्लोग के साथ में तब टक के लिए Dakar, see you in my next vlog